सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएँ सभी नोटिफिकेशन।
नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस विशेष कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ वरुण गोयल। कहते हैं संत समाज का आईना होता है। संत वो है जो लगातार समाज के उत्थान के लिए काम करता है। ऐसे ही एक विराट व्यक्तित्व से आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं। हमारे साथ इस कार्यक्रम में मौजूद हैं कर्मयोगी संत श्री ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मस्वामी जी। brahmachari जी, बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद।
प्रश्न आपसे ये कि ये जो आपके प्रकल्प हैं वो राष्ट्र सेवा है, गौ सेवा है, शिक्षा का कार्य है, समाज सेवा है, आखिर इनके पीछे विचारधारा क्या रही है?
आ, हमारे आदि गुरु श्री जयराम जी brahmachari जी महाराज से आजीवन brahmachari थे। आ, उन्होंने जब ये समाज में अपने आप को स्थापित किया, उनकी एक ये भावना थी कि एक संत को पूरे समाज को, पूरे राष्ट्र को बदलने की मुहिम चलाने की बात उन्होंने सोची थी। आजीवन ब्रह्मचर्य व्रत लेकर के उन्होंने ऋषिकेश में जयराम आश्रम की स्थापना आज से 150 साल पहले की थी। वहाँ पे सबसे पहले उन्होंने लंगर की व्यवस्था की। लंगर की व्यवस्था इसलिए की कि जो लोग चारों धाम की यात्रा पे बद्री, केदार, गंगोत्री, यमुनोत्री जाते हैं, हेमकुंड साहिब यात्रा पे जाते हैं, तो उनके लिए भोजन की व्यवस्था ऋषिकेश में होनी चाहिए, क्योंकि ऋषिकेश एक मुख्य द्वार चारों धाम की यात्रा का है। वहाँ से जयराम आश्रम की सेवा की ये गंगा बहनी आरंभ हुई। उसके बाद आ, हमारे पांच गुरु हुए हैं। आ, बीच में जितने भी गुरु आए उन्होंने उसी परंपरा को निभाया। मेरे पूज्यपाद गुरुदेव श्री देवेंद्र brahmachari जी महाराज जो इस संस्था के, इस संस्था को जो पूरे हिंदुस्तान में फैलाया है, वो भारतीय संस्कृति, संस्कृत और संस्कार को लेकर के, गौ सेवा को लेकर के और वेद और कर्मकांड संस्कृत भाषा को लेकर के उन्होंने ये अभियान सेवा का चलाया। करीब वो गद्दी पे सत्तर साल रहे। उन्होंने ऋषिकेश में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की, गौशाला की स्थापना की और अतिथि सेवा के लिए आश्रमों की स्थापना की। यज्ञ अनुष्ठान वहाँ डेली होते हैं, ये सारी स्थापनाएं की। तो मैं उनका शिष्य जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तो एमए इकोनॉमिक्स करने के बाद उनके पास कोई उत्तराधिकारी सक्सेसर नहीं था। तो उन्होंने कहा कि आप एक योग्य लड़के हैं, पढ़े लिखे हैं, आप इस सेवा को संभालें। तो जो उनका कार्य था, जो उनकी सेवा थी, उनसे प्रभावित होकर के मैंने भी ये व्रत लिया कि मैं आजीवन brahmachari रह करके इनकी सेवा को, समाज की सेवा को आगे बढ़ाऊंगा। 86 में जब दीक्षा ली, उसके बाद इसी धारा में, इसी सेवा की धारा में मैं बहता गया। उन्होंने एक बात कही कि ये जीवन बड़ा कठिन है। ये सेवा एक नंगी तलवार की तरह है जिस पे नंगे पैर से चलना होता है। अगर तलवार की नोक आपके पैर में चुभेगी तो आपको उफ नहीं करना है। अगर आप उफ करेंगे तो समझा समाज ये कहेगा कि ये कमज़ोर है। तो जितनी भी परिस्थिति आपके सामने आएंगी उनका मुकाबला करके आपको आगे बढ़ना है। और बाधाएं देखिए, संस्थाएं हैं, कभी फाइनेंस की बाधाएं आ सकती हैं, कभी किसी चीज़ की बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन उन बाधाओं को एक चैलेंज के रूप में उनको उन पर विजय करके मैं आगे बढ़ा हूँ।
बाधाएं आई?
ये बढ़ा इसलिए हूँ कि मेरे ऊपर मेरे गुरु जी का आशीर्वाद रहा है और मेरी एक सच्ची भावना, सच्ची लगन ने मेरा साथ दिया है। हनुमान जी महाराज का मैं परम शिष्य भगत हूँ, वो मेरे आराध्य हैं। जब भी कोई मेरे जीवन में कोई कष्ट आया है, कोई बाधाएं आई हैं, तो विघ्नहर्ता हनुमान जी हैं, मैंने उनकी शरण में जाकर के प्रार्थना भी की है। तो मेरे गुरु जी का जब शरीर शांत हुआ eighty ninety two thousand five में, उनकी स्मृति में ऋषिकेश में एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल बनाया। आ, दिल्ली में यह बहुत बड़ा आश्रम बना बना है, हॉस्पिटल है, नरवाना में हॉस्पिटल है, वृंदावन में बड़ा बहुत आश्रम है, कुरुक्षेत्र में चार कॉलेज हैं, गर्ल्स कॉलेज हैं, यहाँ वेद विद्यालय हैं, दिल्ली में वेद विद्यालय है, बेरी में वेद विद्यालय है। ये जितनी संस्थाएं वहाँ पे हमने गौओं की भी सेवा की है। आज हमारे यहाँ सभी संस्थाओं में कुल मिलाकर के अट्ठाईस से तीस हज़ार तक गायें हैं जो गौ सेवा हमारे यहाँ हो रही है। ये इसलिए कि गौ सेवा भगवान की सेवा है, तो एट्टी परसेंट गायें देसी गायें हैं। मेरे आ, मेरी भी भावना गौ सेवा की इसलिए बनी कि हमारे जो आदि गुरु जयराम जी महाराज थे, उन्होंने हरियाणा में एक अभियान चलाया था। जिस तरह व्यक्ति को संडे को छुट्टी मिलती है, उसी तरह बैल को भी एक दिन, पंद्रह महीने में एक दिन उसको विराम मिलना चाहिए। वो था अमावस्या का दिन। उस दिन किसान हल नहीं जोतते थे, बैल को आराम देते थे, बैल की सेवा करते थे, उसके आ, पूरा ख्याल रख करके उसका आ, रखते थे। तो एक दिन उसकी छुट्टी कराते थे। तो ऐसी चीज़ें मैंने अपने संस्थाओं में अपने गुरुओं को देखा है। तो आज उसी परंपरा को निभाने में लगे हुए हैं और बड़ी अच्छी तरह से ये संस्थाएं हमारी चल रही हैं। ऋषिकेश में करीब 300 विद्यार्थी हैं जो संस्कृत वेद का अध्ययन करते हैं, जो योग के बच्चे हमारे।
संस्कृत पर मेरा एक प्रश्न ये है कि देव भाषा है संस्कृत, और हमारे सभी जो ग्रंथ हैं, उपनिषद हैं, जो वो ज़्यादातर संस्कृत भाषा में है। आज जो संस्कृत की स्थिति है, जो मूल जो हम कहें आम व्यक्ति संस्कृत से दूर हुआ है, ऐसा कहा जा रहा है कि विलुप्त होने का कगार पर है, चिंताजनक स्थिति है, आपको लग रहा है?
बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूँ। संस्कृत की जो आज स्थिति है वो चिंताजनक है।
हम्म।
जो पहले संस्कृत भाषा का सम्मान था, जो संस्कृत का सम्मान था, वो आज नहीं है। बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
हम्म।
इसका गिरावट आने का सिर्फ एक ही कारण है, वो सरकारों की उदासीनता। जो इंग्लिश भाषा है, मैं किसी भाषा का विरोधी नहीं हूँ, ये इंटरनेशनल लैंग्वेज है, बच्चों को आगे बढ़ने के लिए इसके लिए इसका सहारा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दुनिया जिस दौड़ में जिस तरह से दौड़ रही है, तो हमारे हिंदुस्तान के बच्चे भी उस रेस में शामिल हों।
हम्म।
अगर उस भाषा से पिछड़ते तो नहीं जा पाएंगे। लेकिन संस्कृत भाषा हमारी संस्कार की भाषा है और जिस व्यक्ति का संस्कार का बेस कमज़ोर है वो ऊपर उठ नहीं सकता।
हम्म।
ये संस्कारों की भाषा है। लेकिन सरकारों की उदासीनता की वजह से या रोज़गार न मिलने की वजह से इस भाषा को आज ये दिन देखने को मिल रहे हैं। लेकिन फिर भी इस भाषा के प्रति लोगों की आस्था है। हमारी संस्था और भी बहुत सी संस्थाएं हिंदुस्तान में जो इस काम को कर रही हैं। आज भी हमारे यहाँ 700 वेद के पंडित पढ़ते हैं। पूरे हिंदुस्तान में विदेशों तक बच्चे जाकर के वेद अध्ययन कराते हैं, कर्मकांड करते हैं। फिर भी संस्कृति को, संस्कार को कहीं ना कहीं जिंदा रखा हुआ है। और लेकिन आ, मैं श्रद्धा चैनल जो पूरी दुनिया में इसको बड़ी आस्था के साथ, श्रद्धा के साथ देखा जाता है, वो इसलिए नहीं देखते कि चैनल देखना है, वो इसलिए देखते हैं कि भारतीय संस्कृति का हमें कुछ न कुछ सीखने को मिल रहा है, चाहे Aarti के माध्यम से या किसी संत के pravachan के माध्यम से। ये श्रद्धा चैनल संस्कृति का प्रचार कर रहा है और वास्तव में इसके प्रति आस्था लोगों की बनी हुई है, क्योंकि व्यक्ति, हर व्यक्ति धार्मिक मन से कहीं ना कहीं होता है, जरूर होता है। उसको ऐसे चैनल के माध्यम से जो थोड़ा बहुत देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है, तो उसका मन प्रसन्न होता है। लेकिन संस्कार बहुत ज़रूरी हैं। आज हमारे संस्कार थोड़ा कमज़ोर होते जा रहे हैं और इन संस्कारों की वजह से परिवार भी टूट रहे हैं। जहाँ एक कमरे में दीवार होनी चाहिए व्यवस्था के लिए, आज बच्चों के मन में दीवार आ रही है, जो कि बहुत गलत है। ये नहीं होना चाहिए। अगर ये इसको कम करना है, इसको बंद करना है, तो संस्कार देना बच्चों को बहुत ज़रूरी है। और संस्कार हमारी इसी संस्कृति से, इसी संस्कृत भाषा से, इन्हीं वेदों से, इन्हीं पूजा पाठ से ही आएंगे।
एक प्रश्न और महाराज जी कि बजरंग बली आपके आराध्य हैं, बल बुद्धि विद्या और भक्ति के वो दाता हैं।
आज अभी आपने कहा कि जिस तरह समाज में और परिवार में विखंडन हो रहा है, इंसान निराश्रय के भाव में ज़्यादा जा रहा है, बजरंग बली का आश्रय लेकर वो कैसे इसे ठीक कर सकता है?
देखिए, कैसे ठीक की बात यह है कि बजरंग बली जी ने आ, पूरे समर्पण भाव से भगवान राम की सेवा की है। उन्होंने अपने आप को कभी आगे कर कर के काम नहीं किया। काम किया तो भगवान को आगे करके उनकी उनकी कृपा समझ करके ही काम किया है, समर्पण भाव से काम किया है। आज हम लोगों के अंदर थोड़ा ईगो है, हम माँ बाप के प्रति, बड़े भाई के प्रति आ, कोई समर्पण भाव हमारा नहीं है। सब ये समझते कि मैं मैं मैं, तो ये जो मैं है ये व्यक्ति को पीछे करती है। अहम किसी का भी हो, भगवान भी उसको सहन नहीं करता, भगवान उसको आशीर्वाद नहीं देते हैं। जिस दिन व्यक्ति का अहम खत्म हो जाएगा, ये सारी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएंगी। मैं कल एक स्टोरी थोड़ी सी सुन रहा था, आजकल मैं गीता पे स्टोरी देखता हूँ, तो सत्यभामा में अहम आ गया था कि मैं पूरी तीनों लोक की सुंदर पत्नी भगवान श्री कृष्ण की बन के दिखाऊं, मैं आ, हमेशा यौवन रहूं। तो स्वर्ग से पारिजात वृक्ष की मांग की थी, ऐसी स्टोरी है। तो भगवान ने ये लीला रची इसलिए कि भी सत्यभामा का अहम खत्म करना चाहिए, अहम खत्म करना चाहिए, अहम भगवान स्वीकार नहीं करते। तो आज हमारे बच्चों में भी सब में ये जो बात आई हुई है ये ख़त्म होनी चाहिए, तब जा कर के परिवार ऊपर उठ सकते हैं, तब जा कर के ये आ, सब काम सिद्ध हो सकते हैं। कोई बड़ी बात नहीं है। जब आप समर्पण भाव से जाएंगे तो सारे रास्ते ऊपर वाला हनुमान जी अपने आप विघ्न हरता है, वो अपने आप ही दूर करते जाएंगे। जाइए, जब आप अहम लेकर के जाएंगे तो बाधाएं बहुत आएंगी।
हम एक चीज़ देखते हैं कि आज का जो युवा है, चाहे वो मंदिर हो, धार्मिक कार्यक्रम हो, आपके आपके भी कार्यक्रम होते होंगे, संख्या बड़ी दिखती है उनकी, लेकिन फिर भी लोग कहते हैं कि समाज में धर्म का विघटन हो रहा है। क्या युवा धर्म की ओर बढ़ रहा है या घट रहा है? आपका क्या अनुमान?
देखिए, युवा धर्म की तरफ है, वो हमारे धर्माचार्यों की कमी है कि उसको किस तरह से रोका जाए, किस तरह से उस पर कंट्रोल किया जाए। हम सही हमारा प्रेजेंटेशन नहीं है। आज का युवा धर्म के प्रति रास्ता रखता है, लेकिन इसके साथ ही साथ वो रिजल्ट भी चाहता है। मैं कथा कर रहा हूँ और बच्चे युवा कथा सुन रहे हैं, तो ये सोचते हैं कि इनको सुन करके मुझे फ़ायदा क्या है।
एक जो ये भावना भी आई है, इसको फ़ायदा ना देखें, इसको अपने अंतरात्मा को शुद्ध किस तरह से किया जा सकता है, किस तरह से आ, अपना मन शुद्ध किया जा सकता है, या जो वो करना चाहते हैं, आ, कोई काम करना चाहते हैं तो उसको सुन करके उनके मन में एक ये भावना आए कि नहीं मैं इसको कर सकता हूँ, मुझमें कॉन्फिडेंस आया है ये बात सुन करके, और जिसमें कॉन्फिडेंस आता है तो वो फिर करता ही करता है। लेकिन मैं बिल्कुल इस बात से चिंतित भी रहता हूँ कि आज का युवा मंदिर या कथा या किसी महात्मा के प्रति इस तरह की भावना क्यों रखता है, इसकी की वजह क्या है? वजह हम ही हैं। हम थोड़ा सा थोड़ा सा जो एक संग्रही वाली प्रवृत्ति और अपने आप को स्थापित करने वाली स्थिति है, अगर उसको छोड़ देंगे तो युवा धर्म के प्रति आस्था रखेगा।
क्या क्या लोग असमंजस में हैं कि सच्चा संत कौन है या फिर आ, किसके पास जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? क्या वो भ्रम की स्थिति में है?
देखिए, सच्चा संत और झूठा संत की तो बात मैं नहीं करता हूँ, लेकिन आपकी भावना कैसी है उसको मैं महत्व देता हूँ।
हम्म।
आपको अच्छी चीज़ लेनी चाहिए, कौन क्या है उससे कोई लेना देना नहीं है। ये संतों की होड़, ये फलाना, ये वो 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 नहीं, वो कुछ नहीं है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगती है वो देख लीजिए। मेरे पास आप बैठे आपको अच्छा लगता है तो आप सुने, नहीं तो उठ के चले जाइए। उस कंट्रोवर्सी में तो पढ़ने की ज़रूरत मैं समझता हूँ कि नहीं है, लेकिन ये तो अपने आप आपके ऊपर डिपेंड करता है, मुझे क्या चीज़ चाहिए क्या नहीं चीज़ चाहिए। जो आपको चीज़ अच्छी चाहिए उसको आप ले लें।
आज हम आपसे साक्षात्कार कर रहे हैं उस धरा पर जहां योगेश्वर कृष्ण ने गीता का ज्ञान दिया। हम देख रहे हैं कि पाश्चात्य देशों में भगवत गीता को लेकर एक तरह से उत्सुकता बढ़ रही है, रिसर्च हो रही है। क्या हमारे यहाँ भी वैसा ही है? वो लोग इसे अपना रहे हैं और हम भूल रहे हैं, क्या वाकई ऐसी स्थिति है?
देखिए, भगवान श्री कृष्ण ने गीता का संदेश कुरुक्षेत्र में दिया, इसमें आ, आ, कोई दो राय नहीं है। लेकिन गीता तो पूरा विश्व का एक ग्रंथ है, इसको तो पूरी दुनिया मानती है, पूरी दुनिया मानती है और इसके ऊपर चलते हैं लोग। भले ही गीता के बारे में अमेरिका या इंग्लैंड में इसका नाम ना जानते हो, लेकिन जो कर्म करते हैं वो गीता का ही है।
हम्म।
बात कर्म करने की है, बात ज्ञान की है, बात श्रद्धा की है, बात विश्वास की है। फिर वो सारी चीज़ें जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कही है वो सारी दुनिया में है। लेकिन ये गीता को एक दायरे में एक सिमट के देखना ये मैं नहीं मानता। ये तो विश्वव्यापी एक महाग्रंथ है, इसका दुनिया में कोई ग्रंथ मुकाबला नहीं कर सकता। ये सब जगह है, सर्वव्यापी है।
आ, ये एक बात आपसे अगर इस प्रश्न को जानना चाहें, हम आजकल देखते हैं कि राजनीति और धर्म को लेकर बहुत सारी बातें होती हैं, उनके घालमेल को लेकर। क्या राजनीति धर्म एक दूसरे के पूरक हैं या दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है? क्या धर्म का राजनीति पर नियंत्रण होना चाहिए?
देखिए, धर्म को भी राजनीति की जरूरत है, राजनीति को धर्म, दोनों को एक दूसरे के एक सिक्के के दो पहलू हैं।
हम्म।
लेकिन जहाँ राजनीति धर्म में घुस जाती है तो धर्म ठीक नहीं चलता। राजनीति के अंदर धर्म को जाना चाहिए तो देश ठीक चलेगा। जब
राजनीति पर धर्म का नियंत्रण होना चाहिए।
राजनीति के ऊपर धर्म का नियंत्रण होना चाहिए।
हम्म।
ये हमारे आदि ग्रंथों में, संतों ने भी और ग्रंथों में भी है। महाराज वशिष्ठ ने राम को या दशरथ को राजनीति सिखाई है, राजनीति चलवाई है।
हम्म।
उस युग में राजनीति में धर्म का प्रवेश था तो राम राज्य कहलाया।
हम्म।
आज वो स्थिति नहीं है। आज हम थोड़ा सा अपने आप को प्रूव करने के लिए राजनीति को अपने अंदर लेकर के आ गए। आज होड़ लगी हुई है बाबाओं में, हमारे सब में, कि मैं आचार्य, मैं धर्माचार्य, मैं बड़ा है। ये अपने आप में भी और समाज में भी और राष्ट्र को भी गिराती है। जब राजा धर्म भ्रष्ट हो जाता है तो जनता उसका नुकसान उठाती है, और जब राजा धार्मिक होगा तो जनता उसका फायदा उठाएगी, जनता को का हित होगा। राजा धार्मिक होना चाहिए। राजा को संतों के प्रति अपनी आस्था रखनी चाहिए, उनसे लेना चाहिए कि मुझे देश के लिए, समाज के लिए, धर्म के लिए क्या करना है, वो उनसे ले। और जब राजा ही अपने आप को ये कहेगा कि नहीं मैं ही वो हूँ, धर्माचार्य हूँ, आप सब, वो तो नहीं। राजनीति धर्म के अंदर नहीं होनी चाहिए, धर्म को राजनीति में प्रवेश करना चाहिए, तब संभव है कि धर्म का भी उत्थान बन सकती है।
क्या ये स्थिति बन सकती है?
ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी को अगर इस स्थिति को लेके आना है, धर्म को आगे लेके चलना है, तो ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी को राजनीतिक लोगों के पीछे नहीं भागना। वो आए चल के, क्या करना है महाराज इस देश धर्म के लिए, आप आज्ञा करें, आप मुझे बताएं क्या करना है। जब मैं जाऊंगा तो वो अपनी बात थोपेंगे कि ये महाराज ऐसा करो। तो मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ कि हम संतों को अपना वर्चस्व, अपनी मर्यादा, अपना सब कुछ अपने गुरु का दिया हुआ है, उसका सम्मान करना चाहिए, आय का सत्कार करना चाहिए। लेकिन हमें जिस काम के लिए अपने गुरु ने सौंपा है, पहली प्राथमिकता हमारी धर्म है, उसके बाद ये सब राजनीति है।
हम्म। भारतीय वेदांत, भारतीय धर्म, भारत का वैदिक आध्यात्म, पूरा विश्व इसकी ओर देख रहा है, उसके बावजूद हमारे यहाँ इतनी निराशा क्यों है? इसकी वजह क्या मानते हैं आप?
इसकी वजह अभी वही चर्चा हो रही थी, इसकी वजह यही है कि हमने अपना जो हमारा उद्देश्य है, जिस काम के लिए हम हैं, उससे हम अलग चले गए। हमने जड़ को छोड़ दिया, हम तने को पकड़े हुए हैं।
तो अपनी जड़ों से वापस कैसे जुड़ेंगे?
जड़ हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार, वही संस्कृत भाषा और वो हमारे ये संत महात्माओं के वो उसकी तरफ आएंगे जब चोट लगेगी। अब धीरे धीरे बढ़ रहे हैं उस चोट की तरफ, जब चोट लगेगी तब चेतेंगे, तब वापस आएंगे, और तब तक बहुत देर हो चुकी होगी।
हम्म।
संभालेंगे जरूर, कोई न कोई विवेकानंद फिर आएगा, फिर कोई न कोई इस देश में महात्मा गांधी आएगा, फिर कोई न कोई इस देश में चाणक्य आएगा। स्थिति जरूर से है, फिर भगवान का अवतार होगा। लेकिन आज जो स्थिति है, मैं खुल के श्रद्धा चैनल पे कह रहा हूं कि हम अपने कर्तव्य को कहीं ना कहीं पूरा नहीं कर पा रहे हैं। यही वजह है आज देश में स्थिति बनी हुई है, चाहे राजनीति की हो चाहे वो धर्म की हो, दोनों अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहे हैं। अगर इसको संभालना है तो पहले संतों को अपने आप को संभालना होगा, तब जाकर के स्थिति ठीक होगी।
हम्म। एक प्रश्न और महाराज जी, कई बार कुछ सामाजिक कुरीतियाँ होती हैं जिन्हें परंपरा के नाम पर हम कई बार देखते हैं। क्या हमारा जो सनातन धर्म है वो इतना उदार रहा है कि हम कई चीज़ों को पीछे छोड़कर आए हैं, चाहे वो सती प्रथा रही है या कुछ और चीज़ें रही हैं, क्या ये उदारता हमें और आगे की राह दिखा रही है?
देखिए, धर्म में उदारता तो होनी चाहिए, और सनातन धर्म तो इतना विशाल है, इसने तो हमेशा उदारता का ही परिचय दिया है।
हम्म।
धर्म को तो उदार होना ही चाहिए। और जो सती प्रथा वाली बातें हैं, ये भी इस इतिहास को भी हम जानते हैं, लेकिन इसमें अब वो स्थिति नहीं है, अब वो बात नहीं है कि भी हमें वही सती प्रथा को आ, होने देना चाहिए। अब पढ़े लिखे लोग हैं, अब थोड़ा सा इसमें आ, सुधार करना चाहिए, अब वो चीज़ नहीं है।
हम्म।
लेकिन मैं आ, सनातन धर्म उदार है।
हम्म। एक प्रश्न, हालांकि क्योंकि जब भी चर्चा होगी संतों से तो ये प्रश्न आएगा ही सामने। राम मंदिर को लेकर हमें लगता है कि लोग भी कुछ अधीर हुए हैं, धैर्य भी कहीं ना कहीं जवाब देता है, वक्तव्य भी लगातार सामने आए हैं। आपके हिसाब से क्या कुछ होना चाहिए था?
देखिए, मैं इस पर बहुत कुछ बोल सकता हूँ गोयल साहब, लोग ये कहेंगे brahmachari जी किसी विचारधारा से आ, को रखता है, लेकिन उस विचारधारा से इस संबंध में मेरा कोई लेना देना नहीं है, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन मेरी भगवान राम में आस्था है। मैं हनुमान जी का भगत हूँ, हनुमान जी राम के दास हैं, भगत हैं। मैं इस परंपरा को मानता हूँ, मेरे अंदर इसके संस्कार हैं।
हम्म।
राम मंदिर अयोध्या में बनना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन राम मंदिर और राम के साथ राजनीति हो, ये कतई बर्दाश्त नहीं है। ये राजनीतिक लोग आज संकल्प करके इस एजेंडे को छोड़ दें कि हमें राम के प्रति राजनीति नहीं करनी है, मंदिर के लिए कोई राजनीति नहीं करनी है। शुद्ध रूप से ये संत महात्मा राम मंदिर की स्थापना करें और ये हमारे से सहयोग मांगते तो हम इनको सहयोग दें। देश के शंकराचार्य हैं, चार शंकराचार्य हैं हमारे, क्यों नहीं राजनीतिक लोग ये कह सक कहते कि भी शंकराचार्यों से प्रार्थना करते जाके कि महाराज आप राम मंदिर की स्थापना करिए, हिंदुस्तान की जनता चाहते है, हिंदुस्तान का संत चाहता है। मैं दावे से इस बात को कह सकता हूँ कि बहुत जल्दी राम मंदिर बन जाएगा। मुसलमान देश का चाहता है कि राम मंदिर बने, हर संत चाहता है राम मंदिर बने, लेकिन कोई व्यक्ति, कोई संत ये नहीं चाहता कि राम के साथ राजनीति हो। आज तक सिर्फ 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 राजनीति हुई है, इसकी तरफ एक कदम भी हम नहीं बढ़े हैं।
वापस धर्म के प्रश्न पर आते हैं कि धर्म को लेकर जिस तरह से हम समाज में कई तरह की बातें सुनते हैं, धर्म आपने कहा उदार होना चाहिए, लेकिन जिस तरह का ये दौर है, चाहे सोशल मीडिया की बात भी कर लें, जिस तरह की कट्टरता या जिस तरह का एक, एक तरह का जो माहौल बन रहा है, ये नुकसान देने लायक।
देखिए, मैं इस बात को पहले भी कहा कि सनातन धर्म बहुत उदार है, बहुत सरल है और धर्म को तो उदार होना ही चाहिए। जिस व्यक्ति में धर्म है, जिस व्यक्ति के अंदर भावना धर्म की है, वो व्यक्ति भी उदार होगा, वो व्यक्ति भी सरल होगा। कट्टरता किसी चीज़ का हल नहीं है, उदार तो होना। और सनातन धर्म हमारा देखिए बहुत कितना इसमें से निकला है, फिर भी वहीं का वहीं है। ये उसकी उदारता, कल्प वृक्ष है सनातन धर्म।
लेकिन अगर हम इन तमाम चीज़ों को देखते हैं तो जो सामाजिक प्रकल्प हैं, आपकी संस्था जो चलाती है इतने प्रकल्प, क्या समाज के उत्थान के लिए जो भारत का साधु समाज है, जो संत समाज है, वो इस तरह से तत्पर रहे कि एक एक चीज़ है जो उसका प्रभाव रहे? अगर वो ये बताए कि गर्भ में बच्ची को नहीं मारना है, क्योंकि ऐसी ऐसी छोटी छोटी कुरीतियाँ, संतों का असर बहुत ज़्यादा होता है और मुखर होना पड़ेगा संतों को।
बिल्कुल होना पड़ेगा, संतों का यही काम है। जहाँ समाज में कुरीतियाँ आई हुई हैं उनको दूर करने का संतों का काम है।
कन्या भ्रूण हत्या महापाप है, इसकी जानकारी समाज को, संतों को देनी चाहिए, बताना चाहिए, समझाना चाहिए। कन्या हमारी देवी है, कन्या हमारी माँ है, कन्या हमारी बेटी है, हमारी संस्कृति है, हमारे संस्कार हैं। ऐसा पाप अगर होता है तो उस पाप की कोई भरपाई नहीं है, इसको भगवान भी माफ़ नहीं कर सकता। कन्या भ्रूण हत्या जैसा पाप पृथ्वी पे क्या तीन लोक में नहीं है। इसको रोकने के लिए संतों को आगे आना चाहिए, ये काम हमारा है, कहना चाहिए, जरूरी है। और जो अर्धकुंभ इलाहाबाद प्रयाग में है, ये संस, ये ज्ञान का कुंभ है। यहाँ संस्कृति में जब विकृति आती है, जब व्यक्ति के संस्कार गिरते हैं, देश की जनता पथ भ्रष्ट हो जाती है, तो ऐसे आयोजनों में देश के शंकराचार्य जनता को संबोधन देते हैं कि भी ये गलत हो रहा है, इसको दूर करें, इसको छोड़ें। ये कुंभ इसी काम के लिए होते हैं। ये ज्ञान कुंभ भी होता है। ये आयोजन जो बड़े बड़े होते हैं ये इसी के लिए। आज पूरे पंजाब में, पूरे हरियाणा में, पूरे विभिन्न कई प्रदेशों में जिस तरह से बच्चे स्मैक और नशे से ग्रस्त हैं, इससे हमारी युवा पीढ़ी कितनी कितनी कमज़ोर हो रही है। ये नहीं होना चाहिए, ये संतों को कहना चाहिए, इसके प्रति अभियान चलाना चाहिए, घर घर तक जाना चाहिए संतों को। जिस तरह से मंडलियाँ चलती हैं संतों की, गांव-गांव में जाकर के नशे के खिलाफ बोलना चाहिए, कन्या भ्रूण हत्या जैसा पाप होता है उसके खिलाफ बोलना चाहिए, बच्चों को अच्छे संस्कार देने चाहिए। ये संतों का काम है, ये नेताओं का काम नहीं है, ये संतों का काम है। यही काम तो हमारा है जो हमें करना चाहिए, ये नहीं कर पा रहे हैं, इसी वजह से ये तकलीफ है।
हम्म।
और इसको हम कहेंगे तो समाज हमारी बात को मानेगा, सुनेगा। किसी गांव में जाकर के बैठे हुए हैं, वहाँ बहनें बैठी हुई हैं, बच्चे बैठे हुए हैं, वहाँ बताएंगे कि ये गलत चीज़ है नशा, तो घर में जाकर के चर्चा होगी कि महाराज ने कहा है, गुरु महाराज ने कहा है कि ये गलत है, तो उसका असर होगा। एक व्यासपीठ पे कोई कथावाचक pravachan करता है, अगर उसकी वाणी में कॉन्फिडेंस है, सत्यता है, क्योंकि व्यासपीठ तो भगवान की पीठ होती है, वो बोलेगा तो उसका असर होगा।
असर होगा। हम्म।
ये करना चाहिए हम संतों का, हमारे संतों का ये काम है। हमारे संतों का काम ये नहीं है कि अर्धकुंभ में लोगों को स्नान कराएं, राजनीतिक लोगों को स्नान कराएं, ये संतों का काम नहीं है।
नहीं, लेकिन फिर संत संतों में संतों में भी ब, ब, क्यों कई बार दो राय हो जाती हैं कि वहाँ पर एक धर्म संसद अलग लगती है, फिर एक और धर्म संसद हो जाती है, ये सब क्यों?
देखिए my dear, जहाँ बोल रहे हैं मैं समझ रहा हूँ, आप गोयल हैं, मैं सीधा हूँ, तो <laughs> ये ये धर्म संसद जो है, ये अगर वास्तव में धर्म के लिए है तो ये ठीक है।
अगर ये धर्म के लिए नहीं है, राजनीति को आ, सींच रही हैं और अपने स्वार्थ को सींच रही हैं, ये तो अधर्म संसद है, ये धर्म संसद नहीं हो सकती। धर्म संसद केवल धर्म के, वही बात कि धर्म में जब विकृति आती है, समाज जब बिगड़ता है, तो धर्म संसद के माध्यम से धर्माचार्य आदेश पारित करते हैं कि हम ये चाहते हैं कि ये नहीं होना चाहिए। तो धर्माचार्य जब शंकराचार्य आदेश करता है तो उसका आदेश जनता को मानना चाहिए, वो हमारे धर्म के सर्वोच्च सत्ता हैं।
एक प्रश्न आस्था से जुड़ा हुआ ही है। विश्वास और अंधविश्वास के बीच में बहुत बारीक सी लकीर होती है। जो भोले भाले आम लोग हैं कई बार इसको समझ पाते हैं, नहीं समझ पाते हैं, बाद में वो अपने आप को ठगा हुआ महसूस करते हैं।
देखिए वही वो गिले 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 निकाल के यहाँ से सेब दे दिया, लोग अरे बाप रे बाप बहुत पहुँचा हुआ है। ये नहीं होना चाहिए। <laughs> इससे लोग ठगते हैं। वो बाद में है कि भी तो कुछ भी नहीं था। जब अंदर से सच्चाई बाहर आती है वही वही काम आते हैं। अंदर से मैं बोलूँगा ना सच्चा, मेरे अंदर जो होगा, प्रेम होगा, सत्यता होगी, विश्वास होगा, कॉन्फिडेंस, ये सब होगा। मैं तो बोलूँगा तो आप समझेंगे कि नहीं, दिल से बोल रहे हैं, दिल से बोल रहे हैं। अगर मैं ऐसे बोलूँगा तो आज यही तो प्रदर्शन का ज़माना जो है उसकी तरफ हम खींचे जा रहे हैं और उसी से हम ठगे भी जा रहे हैं। तो इससे तो बचना चाहिए, ये संतों का काम नहीं है। <laughs> ये तो मदारी का काम है।
हाँ, दर्शन का प्रदर्शन और प्रदर्शन का दर्शन बहुत ज़्यादा है आजकल।
और ये
अंत में आपसे कुछ सवाल ये कि क्या आपको जिस तरह का भी आप समाज देखते हैं, आप भ्रमण करते हैं, संत समाज का आईना होता है, आ, सनातन धर्म की पुनर्स्थापना, प्रतिष्ठापना, वो गौरव वैसी स्थिति में आपको लगता है कि वापस आएगा, ऐसी उम्मीद कर रहे हैं आप?
देखिए आएगा तो ज़रूर, मेरे को तो विश्वास है क्योंकि मैं सनातन धर्म में विश्वास रखता हूँ, आएगा ज़रूर। कब आएगा मैं कह नहीं सकता, लेकिन जब ख़त्म चोट लगेगी तो ज़रूर वापस आएंगे। और मैं देश के धर्माचार्यों को आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ, और आपके चैनल को पूरी दुनिया में देखा जाता है, बड़ी आ, प्यार से श्रद्धा से देखा जाता है, आपको टोकते भी हैं कि ये चीज़ दिखाइए। इसके माध्यम से कहना चाहता हूँ, देश के संत समाज को कहना चाहता हूँ, हमारे पूज्यपाद शंकराचार्य जी महाराज से श्री चरणों में प्रार्थना करके कहना चाहता हूँ, और दुनिया की जनता सनातन धर्म के युवाओं से भी कहना चाहता हूँ, परिवारों से भी कहना चाहता हूँ कि आप सनातन धर्म की आस्था के साथ जुड़ें। अगर आपने अपना परिवार पालना है, बच्चों का भविष्य बनाना है, तो आप बच्चों को अच्छे संस्कार दें, परिवारों को बनाएं, बेटी पढ़ाएं, बेटी बचाएं, बेटी बसाएं भी। आज जिस तरह से समाज में तलाक की बात आ रही है, ये कहीं ना कहीं माँ बाप बच्चों को संस्कार देने में कहीं चूक रहती है, इस वजह से ये तकलीफ आती है। पढ़ाएं भी, बचाएं भी और बसाएं भी, ये हमारी संस्कृति है और इसको इसकी तरफ हमें आना पड़ेगा।
आज नहीं कल। तो मैं शंकराचार्य और धर्माचार्यों से प्रार्थना करता हूँ कि आप इसकी तरफ बढ़ें।
अंत में महाराज श्री हमारे दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
आपके दर्शकों को यही संदेश है कि जिस तरह से श्रद्धा चैनल ने आपके घर तक, आपके दिल तक ये चैनल पहुंचा है, आप इसको दिल में बसा के रखें और दिल में बसाने के बाद इसको समाज में बांटें। तो मैं इस श्रद्धा चैनल को अपनी शुभकामनाएं देता हूं कुरुक्षेत्र की इस पवित्र भूमि से, गीता की भूमि से।
महाराज श्री आपने हमारे लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ महाराज श्री ब्रह्मस्वरूप ब्रह्मचारी जी। अगले कार्यक्रम में फिर होगी आपसे मुलाकात। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।